Hi hello hello guys, कैसे हो आप? मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और जल्दी आओ। जैसे आपको पता ही है कि हमारा जो ये लास्ट मंथ वाला है, सो आधा महीना पूरा टोटली निकल चुका है, तो जल्दी ही क्रिसमस डे की लोग तैयारी करने में लगे हुए हैं एंड बहुत धूमधाम से मनाने वाले हैं। कुछ लोग के घर में बहुत ज़्यादा परेशानी भी है, जो तरह तरह के रोगों से परेशान हैं। सो सबके साथ और सारी चीज़ों के साथ जुड़ते रहिए। आइए मेरी रियल स्टोरी पे आज फिर से आपका स्वागत है और मैं आपकी और फिर से थोड़ा आज मैंने स्वेटर पहन रखा क्योंकि मुझे बहुत सर्दी लग रही थी, मैं परेशान हो गई हूँ, बार बार से मुझे सर्दी लग जाती है। एंड देखो मैं कितना दुबली सी और काली सी हो रही हूँ। सो मेरे बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल आ रहे हैं, मेरे चेहरे पे भी थोड़ा आ रहा है दाना टाइप का। तो गाइस मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ, छोटी छोटी चीज़ों को लेके ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ। वैसे ज़्यादा शरीर पे ध्यान नहीं देना चाहिए, शरीर का क्या है, काम पे ध्यान देना चाहिए। सही बात है ना, बुजुर्गों ने कहा है जो शरीर पे ध्यान देता है वो वो महाकामचोर है, लेकिन हम तो कामचोर नहीं हैं एंड मैं कामचोर नहीं हूँ। सो हम सब में मतलब आप नहीं आते क्योंकि आप पता नहीं कामचोर हो सकते हो, लेकिन मैं कामचोर नहीं हूँ। सो मैं आपको यही बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स बहुत हो गई मस्ती, और चलिए अब मैं आपको कुछ और भी अच्छा सा बता दूं कि इस टाइम जो आने वाला है तो ये टाइम पता नहीं अच्छा होगा या बुरा होगा, क्योंकि इतना तो कोई नहीं जानता। लेकिन बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि अपने आप को बचा कर रखिए, सर्दी से भी बचा के रखिए एंड बहुत सारा वायरस फैल रहा है, सो उससे अपने मुंह को ढक के रखिए, मास्क वगैरह लगा के रखिए और सैनिटाइजर करते रहिए एंड बचाव बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा बच्चों की बहुत ज़्यादा केयर करिए। एंड सीरियसली मेरे खुद के ही बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो गए थे, सो डॉक्टर ने भी सलाह दी इसके लिए कि आप टीवी तो देखते ही हो ना कि टीवी पे कितना ज़्यादा इस तरह बीमारी दिखाई जा रही है कि बहुत ज़्यादा ही परेशानी है। कई कई देशों में बहुत बहुत ज़्यादा ही बीमारी फैली हुई है। तो फ्रेंड्स मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप अपने बच्चों को बचा कर रखिए एंड जब हमारे बच्चे सेफ रहेंगे तो हम भी सेफ रहेंगे एंड कोई दिक्कत नहीं होगी। लाइक हम दुनिया में जो भी करते खाते हैं, जो भी है, हमारे अगर बच्चे सेफ हैं, जो हमारे माता पिता हैं वो हमारे लिए करते हैं, तो हम भी अगर उस किसी के माता पिता हैं तो हमें भी उनके सेफ्टी के लिए कुछ करना चाहिए। सो गाइस मुझे यकीन है कि आपको मेरी बातों का पता चल गया होगा कि मैं क्या आपसे कहना चाहती हूँ। सो अगर मेरी ज़रा सी भी राय आपको अच्छी लगी है तो आप इसको ज़रूर फॉलो करें। And take care, love you guys. और आज की मेरी स्टोरी यहीं तक। और थोड़ा मेरी खूबसूरती को लेकर आपका क्या हाल है?